ना इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रोसाइट्स में इरिथ्रो का मतलब होता है रेड, साइट्स का मतलब होता है सेल। कैसा सेल है? रेड ब्लड सेल कहा जाएगा। कैसा ब्लड? यानी कि red blood cell. Red blood cell का फंक्शंस क्या होता है आप तो जनरली जानते ही होंगे कि आपको ब्लड जैसे ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या करने में, कैरी करने में मदद करता है, है ना। यानी कि ऑक्सीजन को कैरी करने में, डीऑक्सीजनेटेड यानी कि सी ओ टू को कैरी करने में मदद करता है। नंबर देखते हैं इसका, तो नंबर जनरली कितना होता है, इस ब्लड का नंबर जो होता है, एरिथ्रोसाइट्स का जो नंबर होता है बहुत ज़्यादा होता है, 4.5 से लेकर के 5.5 मिलियन पर सीसी या तो मिलियन पर मिलीमीटर क्यूब में मापा जाता है। ओके, इस तरीके से। अब हम कहें कि कोई भी ऑर्गेनिज्म में मान लेते हैं कि एरिथ्रोसाइट्स का नंबर ज़्यादा हो गया या तो एरिथ्रोसाइट्स का नंबर कम हो गया, यानी कि डब्ल्यू बी सी नहीं, हम लोग एरिथ्रोसाइट्स को रेड ब्लड सेल कहते हैं, इसलिए आर बी सी, यानी कि आर बी सी का नंबर जब बढ़ जाएगा तो क्या होगा और जब घट जाएगा तो क्या होगा, एक डिसऑर्डर होगा और डिसऑर्डर का कुछ नाम होगा, है ना। तो हम लोग लिखते हैं एबनॉर्मल, एबनॉर्मल इंक्रीज या राइज ऑफ आरबीसी, क्या कहेंगे इसको हम लोग कहेंगे पॉलीसाइथीमिया। इस कंडीशन को क्या कहा जाएगा, इस कंडीशन को कहा जाएगा पॉलीसाइथीमिया। जबकि दूसरा जो कंडीशन है एबनॉर्मल लो, या हम लोग कह सकते हैं fall, abnormal fall of RBC, जब आरबीसी घटने लगे ह्यूमन ब्लड में, है ना, तो उस कंडीशन को क्या कहेंगे, उस कंडीशन को पॉली, आपको पॉलीसाइथाइमिया पीनिया कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? पीनिया, है ना। तो क्या कहा जाएगा? पीनिया, इरिथ्रोसाइटोपेनिक कंडीशन कहा जाएगा, यानी कि पीनिया टर्म। पीनिया टर्म लॉ के लिए आपको, लॉ के लिए हम लोग जानते हैं, यानी कि नंबर जब कमता है तो हम लोग पीनिया टर्म लगाते हैं। ओके, अब जो है जनरली जानिए कि आपको किडनी जो है ब्लड का निर्माण कैसे होता है, W B R B C का निर्माण कैसे होता है। किडनी एक हार्मोन निकालता है, एक हार्मोन सिक्रीट करता है, सिक्रीटेड हार्मोन सिक्रीट करता है। उस हार्मोन सिक्रीटेड हार्मोन का नाम क्या होता है? इरिथ्रोपोइटिन। तो इरिथ्रोपोइटिन क्या करता है, आपको आरबीसी बनाने में मदद करता है। उस प्रोसेस को कहा जाता है एरिथ्रोपोएसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एरिथ्रोपोएसिस। यानी कि किडनी जो है आपको सिक्रीट करता है हार्मोन्स तो उसे जो सिक्रेट किया हार्मोन, तो उस सिक्रेटेड सबस्टांस को कहा गया इथ्रोपोइटिन, और इस प्रोसेस को कहा गया इथ्रोपोइटिन। जो हार्मोन्स है वो क्या करेगा, आरबीसी फॉर्मेशन करने में मदद करेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग जानते हैं आरबीसी के बारे में। ध्यान दीजिए, आरबीसी क्या होता है। आरबीसी जनरली, आरबीसी का शेप के बारे में जानिए। आरबीसी सर्कुलर होता है। क्या होता है? आरबीसी सर्कुलर होता है। कैसा होता है? बाई कॉनकेव होता है। क्या होता है? बाई कनकेव। ओके, इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि ये सर्कुलर होता है, बाई कनकेव होता है। ठीक है, तो जनरली सर्कुलर स्ट्रक्चर होता है। ओके, यंग जब सेल होता है आरबीसी और जब मैच्योर होता है तो हम लोग देखते हैं कि क्या होता है। जब यंग होता है तो यह न्यूक्लिएटेड, न्यूक्लिएटेड होता है, यानी कि इसमें न्यूक्लियस पाया जाता है, न्यूक्लिएटेड आरबीसी होता है। लेकिन जब मैच्योर होता है तो इसमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, इसीलिए नॉन न्यूक्लिएटेड आरबीसी कहा जाता है। जितने भी मैमल्स होते हैं उसमें आरबीसी पाया नहीं जाता है, सिर्फ एक्सेप्शंस में कैमल और लावा में ही न्यूक्लियस पाया जाता है, न्यूक्लियस देखने को मिलता है। अब हम आगे हम लोग पढ़ते हैं, समझते हैं। सबसे पहले इसे मिटाएंगे, तो इसे मिटाते हैं। चलिए, मतलब कि इरिथ्रोसाइट्स यानी कि आरबीसी बना कहाँ, बनता कहाँ है, हम लोग जानते हैं formation of RBC, formation of RBC. तो फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी, आरबीसी का फॉर्मेशन कहाँ पर हुआ, तो ये हमें जानना है। ठीक है, तो देखिए इन एम्ब्रियो कंडीशन में, इन एम्ब्रियो कंडीशन में ये योक सेक में आपको बनता है, योक सेक से बनता है। आगे जा कर के, आगे जब बड़ा होता है, जब यंग होता है तो आपको इन यंग के पहले थोड़ा सा, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि फीटस में ही है ना, तो एम्ब्रियो के बाद है ना, आफ्टर लिख सकते हैं एम्ब्रियो, ये बनता है लीवर में, लीवर हेपेट, स्प्लीन में भी बनता है, कोई दिक्कत। लास्टली ये फॉर्म होता है कहाँ पे, लास्टली formed in bone marrow. Bone marrow में ये जाकर के लास्टली क्या होता है, यह बनता है। हम लोग जानेंगे कि इसका डायमीटर कितना होता है। Diameter of RBC, diameter of RBC, तो इसका डायमीटर सात से आठ माइक्रोमीटर होता है इसका डायमीटर। कोई दिक्कत? कुछ दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं। चलिए आगे हम लोग समझते हैं। चलिए, यंग जो आरबीसी जो होते हैं न्यूक्लिएटेड होते हैं, तो हम लोग को समझना है फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी होने में किसका किसका जरूरत होता है। विटामिन, विटामिन में किसका, विटामिन बी ट्वेल्व का। इसका रासायनिक नाम है यानी कि केमिकल नाम है साइनोकोबालामिन। ओके, क्या नाम है? साइनोकोबालामिन। कितना अच्छा नाम है। और एक और है फोलिक एसिड। इसका मात्रा अगर बढ़ा रहता है, ये दोनों का मात्रा, दोनों का मात्रा, तो आपको आरबीसी का फॉर्मेशन न्यूक्लिएटेड फॉर्म में होता है। लेकिन जब इसका एबनॉर्मल फॉल हो जाए, जब घटने लगे, जब इसका मात्रा कम है बॉडी में, तो क्या होता है, एक बीमारी होता है, उसको कहते हैं मैक्रोसिटिक अनीमिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैक्रोसिटिक अनीमिया के नाम से जानते हैं, या तो हम लोग कह सकते हैं मेगालोब्लास्टिक अनीमिया भी कहा जाता है। ओके, इस तरीके से। तो ये हुआ डिफिशियंसी। अब हम लोग जानेंगे कि देखिए एरिथ्रोसाइट्स है यानी कि आरबीसीज है, आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है कि नहीं, गोल्जी बॉडी पाया जाता है कि नहीं, ये सब हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। देखिए एरिथ्रोसाइट्स में जो भी आपको ऑर्गेनेल होते हैं, membranous organelle generally, double membranous organelle में generally Golgi body, Golgi body absent होते हैं। अगर कहा जाए आगे माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया भी क्या होता है? एब्सेंट होता है। ई आर अगर देखा जाए, ई आर भी क्या होता है? एब्सेंट होता है। तीनों का तीनों एब्सेंट होगा। ओके, चलिए एरिथ्रोसाइट्स फंक्शन क्या है आपको, आप तो मैंने बताया ही। Function of RBC to carry of oxygenated and deoxygenated blood, है ना। इस तरीके के ब्लड को, ऑक्सीजन एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेगा। तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को कैरी कौन करता है? जैसे ऑक्सीजन के साथ बाइंड कौन होता है? तो आरबीसी में आप लोग जानते होंगे कि आरबीसी में क्या होता है, इन आरबीसी एक हीमोग्लोबिन नाम का सबस्टांस होता है, वही बाइंड करता है किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ। ये ऑक्सीजन जनरली आपको पोरफायरिन के साथ पाया जाता है, फेरस फॉर्म में। फेरिक फॉर्म में होगा तो उस कंडीशन को मिथाइग्लोबिन कहा जाएगा, मिथाइग्लोबिन के नाम से जानते हैं। क्या कहेंगे? मिथाइग्लोबिन। तो इस हीमोग्लोबिन में अगर जाना जाए तो हीमोग्लोबिन में आपको दो टर्म आता है, एक हीम टर्म आता है, एक टर्म आता है ग्लोबिन टर्म। हीम टर्म जो होता है क्या होता है, और globin term, haem term non proteinous होता है, ये प्रोटीन वाला पार्ट नहीं होता है, जबकि आपको ग्लोबिन वाला जो पार्ट है ये आपको प्रोटीनस होता है। क्या होता है? प्रोटीनस होता है। ओके, इतना आपने समझा। अब, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। जैसे एक बात और कि कितना हीमोग्लोबिन पाया जाता है आपको पूरे ब्लड में, तो देखिए 280 हीमोग्लोबिन पूरे ब्लड में पाया जाता है, हमारे बॉडी में पूरे में पाया जाता है। एक हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन को बाइंड करता है? चार ऑक्सीजन को, फोर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को बाइंड करता है, फोर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को बाइंड करता है, मॉलिक्यूल्स को क्या करेगा? बाइंड करेगा। तो एक हीमोग्लोबिन चार को ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, तो इससे हम चार गुना कर देंगे तो उतना आपको ऑक्सीजन का खपत होता है आपको एक बार में, ठीक है। तो इस तरीके से हम और आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं, है ना।
हीमोग्लोबिन का मात्रा कितना होता है जो जानने का प्रयास करते हैं। 16 से 18 ग्राम पर डेसीलीटर होता है, है ना। अमाउंट ऑफ हीमोग्लोबिन कितना होता है? 16 से 18 ग्राम पर डेसी लीटर होता है। कोई दिक्कत? नेक्स्ट पॉइंट में हम आगे बढ़ते हैं। तो आप लोग जानते ही होंगे हम आगे कहाँ समझ आने वाले हैं। इसका लाइफ स्पान कितना है? लाइफ स्पान, लाइफ स्पान तो आप जानते ही होंगे कि आरबीसी का कितना होता है, सबसे ज़्यादा होता है 120 डेज होता है। जब ये मरता है तो कहाँ पर चला जाता है? स्प्लीन में चला जाता है, है ना। तो ये जो हीमोग्लोबिन जो ये मरता है तो कहाँ चला जाता है? स्प्लीन में, ठीक है। और एक बात है कि हीमोग्लोबिन जो है जब ब्रेक डाउन होगा, ये जो ब्रेक डाउन हुआ, ये ब्रेक डाउन होने के बाद दो चीज़ बनाता है। एक बनाता है बाइल पिगमेंट बनाता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन, ओके। तो इस तरीका का कंडीशन अगर ज़्यादा हो जाएगा, बना देगा, तो जॉन्डिस कंडीशन देखने को मिलेगा। कौन सा कंडीशन? ये जब एक्सेस हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ये हो जाएगा अगर एबनॉर्मल राइज हो जाएगा बॉडी में, तो आपका कौन सा कंडीशन देखने को मिलेगा? जॉन्डिस कंडीशन देखने को मिलेगा, ओके। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं। आपको एक बात और है, ध्यान दीजिए। देखिए आयरन जो होता है, आयरन का मात्रा अगर कहीं पर घट गया, ब्लड में घट गया, आरबीसी में घट गया, है ना, क्योंकि फेरस आपको जो होता है आपको आरबीसी में होता है, तो फेरस जो है टर्म है, यहाँ पर फेरस जो टर्म देख रहे हैं, इससे बीमारी होता है, उसको कहते हैं माइक्रोसिटिक अनीमिया। क्या कहा जाता है? माइक्रोसिटिक अनीमिया। अब हम लोग, मैंने अभी पढ़ा आरबीसी, अब हम लोग पढ़ते हैं डब्ल्यूबीसी। अच्छा से तो ध्यान देना है फ्रेंड्स, हम लोग समझेंगे डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी को हम लोग कहते हैं ल्यूकोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स या तो डब्ल्यू बी सी के नाम से हम लोग जानते हैं पूरा, ठीक है। तो ल्यूकोसाइट्स जानिए, नंबर इसका कितना होता है? नंबर ज़्यादा नहीं होता है, चार हज़ार से लेकर के छः हज़ार या पाँच हज़ार जो भी हो, है ना, या तीन हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार तक, पाँच छः हज़ार तक जो भी है पर मिलीमीटर क्यूब या तो हम लोग कह सकते हैं पर सीसी मात्रा में होता है। ओके, पर सीसी मात्रा में पाए जाते हैं। अब है जब डब्ल्यूबीसी का मात्रा ज़्यादा हो जाएगा तो उस कंडीशन को क्या कहेंगे? हम लोग कहते हैं एबनॉर्मल राइज ऑफ डब्ल्यूबीसी। उस कंडीशन को क्या कहा जाता है? उस कंडीशन को ल्यूकोसाइटोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइटोसिस के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? ल्यूकोसाइटोसिस। जब कंडीशन होता है एबनॉर्मल फॉल ऑफ आरबीसी के कंडीशन को क्या कहा जाता है? तो ल्यूकोसाइटोपिनिया के नाम से जाना जाता है। ल्यूकोसाइटोपिनिया या तो ल्यूकोपिनिया के नाम से भी हम लोग क्या करते हैं, जानते हैं। क्या करते हैं? ल्यूकोसाइटोपिनिया या तो ल्यूकोपिनिया, ठीक है। तो ये हमने जाना। तो पहला हमने कहा ल्यूकोसाइटोसिस, दूसरा या तो ल्यूकोपीनिया, सेकेंड वाला सबसे अच्छा है, ठीक है। देखिए हमारे ब्लड में जब कैंसर होता है तो कैंसरस एक कैंसर एक प्रकार का ब्लड कैंसर भी होता है। तो ब्लड कैंसर किस प्रकार का? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। तो डब्ल्यूबीसी कैंसरस होता है, डब्ल्यूबीसी कैंसर, इसको क्या नाम दिया जाता है? इसी को कहते हैं ल्यूकेमिया। इसको कहा जाता है ल्यूकेमिया के नाम से जानते हैं। देखिए ल्यूकोसाइट्स को दो भागों में बांटा जाता है, एक ग्रेन्यूल्स, एक में ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं, एक ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। तो on the basis of granules इसको ल्यूकोसाइट्स को यानी कि डब्ल्यूबीसी को दो भागों में बांटा जाएगा। किस बेसिस पे दो भागों में बांटा जाएगा? किस बेसिस पे? On the basis of, on the basis of, on the basis of granules, on the basis of ग्रेन्यूल्स। पहला जो है, फर्स्ट जो है, दूसरा एक जिसमें ग्रेन्यूल नहीं पाया जाएगा उसको क्या कहेंगे? एक ग्रेन्युलोसाइट्स। एक जिसमें ग्रेन्यूल पाया जाएगा उसको कहेंगे ग्रेन्युलो, क्या कहेंगे? ग्रेन्युलोसाइट्स। एक ग्रेन्युलोसाइट्स में, एक ग्रेन्युलोसाइट्स में देखिए ए का मतलब होता ही है नॉट, इसमें ग्रेन्यूल आपको नहीं पाए जाएंगे। तो इसमें कौन-कौन रहेगा? इसमें दो होते हैं, एक मोनोसाइट्स, एक लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स, कोई दिक्कत? जबकि ग्रेनुलोसाइट्स में तीन होते हैं। कौन-कौन तीन तीन होते हैं? पहला हो गया इओसिनोफिल्स, इओसिनोफिल्स सेकेंड नंबर में होता है। उसके पहले एक होता है न्यूट्रोफिल्स, उसके बाद इओसिनो, एक होता है बेसोफिल्स। अब हम बताना चाहते हैं मोनोसाइट्स, इसका जो सेल होगा, इसका जो सेल होगा इसमें ग्रेन्यूल नहीं पाए जाएंगे, जबकि आपको सेल है, आपको न्यूक्लियस जो होगा आपका ओवल होगा, आ, इसका भी सर्कुलर होगा, ठीक है, लेकिन बड़ा होगा, थोड़ा सा न्यूक्लियस बड़ा होगा। न्यूट्रोफिल्स में क्या है कि सेल पाए जाएंगे, सेल में क्या होगा, ग्रेन्यूल्स पाया जाएगा। ग्रेन्यूल्स है, काफ़ी भरा पड़ा हुआ ग्रेन्यूल्स का मात्रा है इसके साइटोप्लाज्मा में। साथ ही साथ क्या होगा, न्यूट्रोफिल्स में थ्री न्यूक्लियस होगा, तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे, यानी कि ट्राइलोब्ड होगा। जबकि इओसिनोफिल्स में दो होंगे और दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे। इसमें सिंगल आपको होगा, आपको न्यूक्लियस पाया जाएगा बेसोफिल्स में। चलिए अब शुरू से जानते हैं न्यूट्रोफिल्स के बारे में। तो देखिए, सॉरी, मैं पहले एग्रेनुलोसाइट्स में चलते हैं। मोनोसाइट, मोनोसाइट क्या होता है कंडीशन, फैगोसिटिक कंडीशन होता है, सीधे खा जाता है, है ना। ये फैगोसाइटोसिस कंडीशन होता है, क्या करता है, इनगल्फ कर लेता है, ओके। तो ये जो कंसंट्रेशन जो होता है मोनोसाइट्स का, सबका कंसंट्रेशन में किसका कंसंट्रेशन, किसका कंसंट्रेशन कम होता है, जो देखिए, देखिए एक ट्रिक है, never let monkey eat banana, एक ट्रिक है जिसे न एन का मात्रा यानी कि न्यूट्रोफिल्स का मात्रा सबसे ज़्यादा होता है, ऊपर वाले में सबसे ज़्यादा होता है, नीचे वाले में सबसे कम मात्रा होता है। तो देखिए ध्यान से समझिए, न्यूट्रोफिल का मात्रा कितना होगा आपको 60 परसेंट से ज़्यादा होता है, ठीक है, 60 टू 80 परसेंट। इसका जो मात्रा होता है 20 से 40 परसेंट होता है, 60 से 80 परसेंट, इसका 20 टू 40 परसेंट। मोनोसाइट्स का जो कंसंट्रेशन होता है 10 से 20 परसेंट या 10 से 15 percent, ten to fifteen percent. Eosinophils का जो होता है सिक्स टू एट परसेंट और बैसोफिल का होता है जीरो पॉइंट फाइव से लेकर के वन परसेंट। ओके, इस तरीके से। तो मोनोसाइट्स का कंडीशन कितना है आपको, मोनोसाइट आपको टेन से फिफ्टीन परसेंट पाए जाते हैं जनरली, ठीक है। तो इस तरीके से मोनोसाइट जो है फैगोसाइट्स है। क्या है मोनोसाइट्स, क्या है फैगोसाइट्स है। ये जनरली मोनोसाइट्स में हम लोग जनरली एक पढ़ते हैं एक प्रोसेस डायपाइडिसिस। ये टिश्यू से जितना भी है ब्लड को, सॉरी, हाँ, जितने भी ब्लड होते हैं कैपिलरीज के फॉर्म में उसको स्क्वीज कर लेता है, निचोड़ लेता है, उस कंडीशन को डायपेडिसिस कहा जाता है। उसके बाद लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट फैगोसिटिक नहीं होते, नॉन फैगोसिटिक कंडीशन के होते हैं। दो तरीके के लिम्फोसाइट्स होते हैं, एक आपको क्या होते हैं बी लिम्फोसाइट, एक टी लिम्फोसाइट होते हैं। बी बोन मैरो वाले होते हैं और टी आपको जानते ही हैं थाइमस होते हैं, है ना। तो बोन मैरो ह्यूमरल इम्यूनिटी को रेफर करता है, जबकि एक सी एम आई को रेफर करता है टी वाले। तो इस तरीके से ये लिम्फोसाइट्स हुआ। ग्रेनुलोसाइट्स में न्यूट्रोफिल्स जो है आपको ये न्यूट्रोफिल्स ये फैगोसाइटोसिस होता है, फैगोसाइट परफॉर्म करने में मदद करता है। न्यूट्रोफिल्स का मात्रा सबसे ज़्यादा होता है, कंसंट्रेशन आपको सबसे ज़्यादा होता है। अगर ये, ये देखें आपको स्टैंडिंग फॉर्म में तो ये वीकली एसिडिक और क्या होता है बेसिक होता है कंडीशंस। आगे अगर देखा जाए तो ये जो है आपको मल्टी लोब्ड होते हैं, मल्टी लोब्ड कंडीशन है देखने को मिल रहा है न्यूक्लियस। उसके बाद है इओसिनोफिल्स। इओसिनोफिल्स जो होता है ये एसिडिक स्टैन होता है, जबकि ये एसिडिक आपको इओसिन, इसी इओसिन जो है एक डाई से क्या होता है, डाई मतलब समझते हो कलर करने वाला है ना। ये सब क्या है आपको स्टैनर है, स्टैनिंग करने में मदद करता है, है ना, स्टैनिंग में यूज होता है। जैसे बैसोफिल, बैसोफिल जो है आपको बेसिक आपको डाइज आपको मिथिलीन ब्लू से पकड़ा जाता है कि ये बैसोफिल्स है। बैसोफिल का कंसंट्रेशन सबसे कम होता है। इओसिनोफिल्स क्या करने में मदद करते हैं आपको, एलर्जेंस में जनरली आपको एलर्जिक रिएक्शंस में और साथ ही साथ और बाकी हेलमिंथिक रिएक्शंस में मदद करते हैं। जबकि बेसोफिल्स तीन तरीके का सबस्टांस निकालते हैं। हिपैरिन आप समझते ही होंगे, एंटीकोगुलेंट, सीरोटोनिन वैसोकंस्ट्रिक्शन या तो जनरली डोपामिन जैसा एक्शन परफॉर्म करने में एक है आपको जनरली एक हिस्टामिन एलर्जन रिएक्शंस में बेसोफिल्स मदद करते हैं। ये हुआ क्या डब्ल्यूबीसी के बारे में। डब्ल्यूबीसी का जो लाइफ स्पान होता है आपको 12 से 13 दिन का होता है। कितना? 12 टू 13 डेज होता है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग चलते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। क्या चलते हैं अब हम लोग पढ़ते हैं, समझते हैं थ्रोम्बो थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोसाइट्स को ही हम लोग कहते हैं ब्लड प्लेटलेट्स कहते हैं, ब्लड प्लेट ब्लड प्लेटलेट्स के नाम से जानते हैं। थ्रोम्बोसाइट्स को क्या कहते हैं? ब्लड प्लेटलेट्स के नाम से जानते हैं। इसका जो है मात्रा कितना होता है? इसका मात्रा लाख में होता है, है ना। आपको 1.5, इसका नंबर कितना होता है? 1.5 लाख से लेकर के 3.5 लाख तक मात्रा होता है पर मिलीमीटर क्यू में, यानी कि हम लोग कह सकते हैं सीसी में। ओके, अब हम लोग देखते हैं इसी को थ्रोम्बोसाइट्स में जब इसका मात्रा बढ़ जाए तो देखना है एबनॉर्मल राइज ऑफ प्लेटलेट्स, इस कंडीशन को कहा जाता है क्या? एक है एबनॉर्मल फॉल ऑफ प्लेटलेट्स क्या कहा जाता है। ओके, तो ध्यान दीजिए, जब बढ़ जाता है प्लेटलेट्स तो उसको कहते हैं थ्रोम्बोसाइटोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थ्रोम्बोसाइटोसिस। जबकि घट जाता है तो उसको कहा जाता है थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, या तो थ्रोम्बोपिनिया के नाम से जानते हैं। तो इस तरीके से हमने बताया थ्रोम्बो। अब इसका फंक्शंस क्या होता है? थ्रोम्बोसाइट का फंक्शन, फंक्शन क्या होता है? फंक्शन होता है ब्लड क्लॉटिंग करने में मदद करता है। Helps in, it helps in blood clotting, ब्लड क्लॉटिंग एक है कि ब्लड क्लॉटिंग में ध्यान दीजिएगा, समझिएगा, जब ब्लड क्लॉटिंग जो सबस्टांस है उसका नंबर कम हो जाता है तो आपको बॉडी में हेमरेज का कंडीशंस आ जाता है, ब्लड एक ही जगह जम जाएंगे, ऐसा कंडीशंस आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अब है कि प्लेटलेट्स बनता क्या है, एक चीज़ और बताते हैं, है ना, प्लेटलेट्स बनता कैसे है। तो ये बोन मैरो है, बोन मैरो है, बोन मैरो का बोन मैरो है, बोन मैरो का जो आपको सेल्स होता है, माइक्रोसाइट्स जो होते हैं, यही ब्रेकडाउन हो करके क्या बनाता है, ब्लड प्लेटलेट्स बनाता है, ब्लड प्लेटलेट्स बनाता है, निर्माण करता है, है ना। एक था छूट गया था, ये भी हो गया। माइक्रोसाइट्स क्या है, बोन मैरो सेल है। क्या है, bone marrow, M A double R O W होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से हमने बताया आपको इरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। धन्यवाद।